नमस्कार दर्शकों, QuickFinds में एक बार फिर से आपका स्वागत है। इस वीडियो में आज हम देखेंगे आप कैसे Facebook पेज ग्रो कर सकते हैं। अगर आपको सही तरीके से सीखना है तो आप वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें ताकि आप किसी भी पॉइंट को मिस ना करें। तो हम स्टार्ट करते हैं पहले नंबर से। पहला नंबर है, आपको अपना Facebook पेज क्रिएट करने के बाद उसमें अच्छे से कंटेंट डालना पड़ेगा, यानी कि अबाउट सेक्शन को पहले कंप्लीट करना पड़ेगा। अगर आपका Facebook पेज डिजिटल मार्केटिंग पे है तो आप अच्छा सा एक अबाउट डिस्क्रिप्शन तैयार कीजिए डिजिटल मार्केटिंग पे। अगर आप डिजिटल मार्केटिंग की सर्विस प्रोवाइड करते हैं तो उस पर बनाए। अगर आप डिजिटल मार्केटिंग का कुछ कोर्स सेल करते हैं तो उसका कंटेंट यानी कि अबाउट डिस्क्रिप्शन बनवाएं और Facebook पेज के अबाउट सेक्शन में वो अच्छी तरह से डाल दे, ताकि जो भी यूज़र आपके Facebook पेज पे आए उसको पता चले कि ये पेज किसके रिगार्डिंग है और आपके पेज को वो तुरंत फॉलो करे। और हाँ, आपने Facebook पेज पे बैनर ना डाला हो तो आप एक अच्छा सा बैनर डिज़ाइन करवाइए और Facebook पेज पे बैनर को चेंज कर दीजिए, अच्छा ना हो तो। अगर अच्छा है तो चलेगा। अगर आप खुद डिज़ाइनर ना हो तो बेहतर है कि कोई एक डिज़ाइनर को हायर करे और थोड़े पैसे देकर वो अच्छा क्रिएटिव देखना चाहिए, वैसा बना ले। वैसे तो हम काफ़ी सारे पैसे अदर चीज़ में खर्च कर देते हैं, तो हमें इस पे भी थोड़ा खर्च करना चाहिए, क्योंकि बिना पैसे खर्च किए हमें वो क्वालिटी फीलिंग नहीं मिल सकती।
अगर आपका फर्स्ट इम्प्रेशन जैसे ही यूज़र पेज ओपन करे तो अच्छा मिलेगा तो followers बढ़ने के चांसेस और बढ़ जाते हैं। दूसरे नंबर पे आपके जितने भी existing contacts है उस सबको इनवाइट करिए। आप इनबॉक्स में भी पर्सनल मैसेज डाल के भी उनको इनवाइट कर सकते हैं। अगर आपके पास काफ़ी सारे ईमेल अकाउंट्स है और उसमें काफ़ी सारे कॉन्टैक्ट्स है तो उन सबको भी आप मेल कीजिए ताकि सबको पता चले कि ये आपने पेज बनाया है और वो तुरंत लाइक कर दीजिए। थर्ड नंबर पे आता है, अगर आपकी कंपनी हो और आपके पास एम्प्लॉय हो तो आप उन सब एम्प्लॉय को Page like करने के लिए बोल सकते हैं और उनके सभी रिलेटिव को भी Page like करने के लिए आग्रह कर सकते हैं। इससे भी क्या है, आपका facebook पेज पे 500 लाइक तो ऐसे ही बन जाते हैं। मुझे पता है ये थोड़ा शर्म वाला ही बात है कि आपको किसी को कहे और वो लाइक करे, पर अगर मार्केटिंग फंडे से देखें तो हमें ये करना ही पड़ेगा, तो आप उसको ज़रूर फॉलो कीजिए। चौथे नंबर पे है कि आप facebook पेज को आपकी वेबसाइट या ब्लॉग पे इंटीग्रेट करें। इससे क्या होगा कि आपकी वेबसाइट पे अगर गूगल से ट्रैफिक आता हो और कई अदर प्लेसेस से ट्रैफिक आता हो तो वो विजिटर को आप आपके facebook पेज पे ले जा सकते हैं और उनमें से भी 1% लाइक मिल जाता है तो भी आपके facebook लाइक बढ़ने के चांसेस बढ़ जाएंगे। यानी कि आपका facebook पेज हर दिन ग्रो करेगा, क्योंकि वेबसाइट पे काफ़ी सारी वेबसाइट ऐसी है कि उनमें ज़्यादा ट्रैफिक आता है। तो आप एक अच्छा सा बैनर बनवाइए या बटन रखवाइए अट्रैक्टिव, तो वो यूज़र जब भी वेबसाइट पे आए तो उसको वो पोर्शन अलग से दिख जाए और वहाँ पे वो क्लिक करे और आपका facebook पेज ओपन करे। ठीक है ना।
छठे नंबर पे आता है, सॉरी पाँचवें नंबर पे आता है क्रॉस प्रमोशन, यानी कि आपके अलग अलग social media अकाउंट्स है, जैसे कि इंस्टाग्राम हो, Twitter हो, LinkedIn हो, तो आप सभी जगह आपके Facebook पेज की लिंक शेयर कर सकते हैं, बैनर शेयर कर सकते हैं। तो इससे क्या होगा कि आपके अदर सोशल followers है वो भी Facebook पेज पे फॉलो करना स्टार्ट करेंगे। हालांकि सब लोग नहीं करेंगे पर कुछ तो करेंगे। अगर 100 आपके पास followers है दूसरी social media में, तो उसमें से 10 लोग को आने की संभावना हो जाती है। अगर आपके पास 1000 followers है दूसरी social media साइट पे, तो उसमें से भी आपको 10% गिने तो 100 लाइक आ सकते हैं। छठे नंबर पे आपको इंटरेस्टिंग कंटेंट डालना पड़ेगा। इंटरेस्टिंग यानी आप जिस भी बिजनेस पे काम करते हो उसका कोई अच्छा सा कंटेंट लिखिए और Facebook पेज में पोस्ट करें। सब कंटेंट एक साथ मत पोस्ट करिए और वन बाय वन पोस्ट करते रहिए। इसमें क्या है कि आपको यूज़फुल इंफॉर्मेशन डालनी पड़ेगी। यूज़फुल यानी उससे जो भी आपके पेज में आए उनको ऐसा लगे कि ना हाँ ये चीज़ काम की है, तो वो तुरंत से आपके Facebook पेज को फॉलो करेगा, क्योंकि नेक्स्ट कंटेंट के लिए वो वेट करेगा। तो जैसे कई भी कंपनी के Facebook पेज को आप रेफरेंस ले सकते हैं, वो क्या कैसे कैसे कंटेंट डालते हैं, क्योंकि वहाँ तो काफ़ी सारे followers ऑलरेडी होते हैं, तो उनके लिए वो अच्छे से कंटेंट बनवाते हैं और पैसे खर्च के भी कंटेंट बनवाते हैं। तो आप ये भी कर सकते हैं। सातवें नंबर पे आप आपके Facebook पेज पे एक्टिव रहिए। एक्टिव रहिए मीन्स आप रेगुलरली कंटेंट डालिए, चाहे बैनर डालिए, चाहे पोस्ट डाले। सपोज़ आपका पेज डिजिटल मार्केटिंग पे है तो आप डिजिटल मार्केटिंग की अच्छी पोस्ट कई जगह और देखे तो आप वो उसमें से कोई इमेज लेकर आपके Facebook पेज में डाल सकते हैं, ताकि आपका Facebook पेज में कंटेंट आते रहे आते रहे और इम्प्रेशन मिलती जाए। और जब भी कोई आपके Facebook पेज पे कमेंट करे तो उसका आंसर ज़रूर दीजिए, ये चीज़ ध्यान रखनी पड़ेगी। आप आंसर नहीं दोगे तो यूज़र इंटरेस्ट नहीं रखेंगे और वो लेफ्ट करने के चांसेस बढ़ जाते हैं और शायद आपके followers को वो पसंद ना आए और आप के ये तो आंसर नहीं देते हैं कुछ, और वो लीव करने की संभावना बढ़ जाती है। आठवें नंबर पे है, हम वो एक चीज़ डिस्कस करना भूल गए कि जब भी पोस्ट कंटेंट डाले तो आपके टॉपिक यानी कि जो niche हो, यानी डिजिटल मार्केटिंग का पेज है तो उसी के रिलेटेड ही पोस्ट डाले। फिर उसमें आप इलेक्शन की पोस्ट मत डालिए क्योंकि उससे यूज़र को इरिटेशन होता है और वो पेज छोड़ के चला जाता है, क्योंकि जो पर्पज़ से वो आया और वो पर्पज़ वहाँ पे ना मिले तो वो थोड़ा परेशान होता है और छोड़ के चला जाता है। तो हम बात करते हैं आठवें नंबर पे Festival post. हाँ जी, Festival पोस्ट ज़रूर डालिए क्योंकि वो आपके बिजनेस के लिए अच्छी रहती है और हर कोई Festival पोस्ट तो यूज़ करता है, चाहे वो अलग है बट जिस देश में रहता है वो कंट्री का उसका फेस्टिवल इम्पोर्ट होता है तो वो डालता है। और उससे Festival पोस्ट डालने से क्या होगा कि आप उसमें अच्छे से हैशटैग डालेंगे तो जब जो जो भी फेस्टिवल पे सर्च करता होगा तो आपका पोस्ट उन लोग सभी लोगों को दिखेगा और वो एक अट्रैक्शन होता है कि वो हम भी फेस्टिवल यूज़ करते हैं, वो भी फेस्टिवल सेम यूज़ करता है, तो आपको गेन facebook पे लाइक गेन करने का मौका मिल जाता है। नाइनवें नंबर पे ज़्यादातर आप बिना लिंक वाली पोस्ट डालें, यानी कि लिंक वाली पोस्ट डालते हो तो मेरा ऐसा अनुभव है कि facebook का एक एल्गोरिदम ऐसा है कि जो लिंक डालते हैं उसमें इम्प्रेशन कम देता है, यानी कि सपोज़ बिना लिंक की इम्प्रेशन वो 1000 इम्प्रेशन मिलती है तो लिंक वाली इम्प्रेशन को facebook के हिसाब से 10% ही वो इम्प्रेशन देता है। और तो मैं सजेस्ट करूँगा कि आप ज़्यादातर बिना लिंक वाली पोस्ट ज़्यादा डालें और बीच बीच में कहीं कहीं लिंक वाली पोस्ट डालते रहे, तो आपको क्या इम्प्रेशन भी मिलती रहेंगी, ठीक है ना।
ये मेन चीज़ है। और फिर 10वें नंबर पे आता है कि आप पैसे खर्च करके facebook पे followers ला सकते हैं। जी हाँ, facebook ऐड के ज़रिए आप आपके facebook पेज को ग्रो कर सकते हैं, बट इसमें आपको काफ़ी सारे पैसे खर्च करने पड़ेंगे ज़्यादा Page like लेनी हो तो। पर इससे एक फ़ायदा और होगा कि आपको Facebook Page like के साथ साथ लीड भी मिल सकती है। तो अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए ताकि आप हमारे किसी और लेटेस्ट वीडियो को मिस ना करें और तुरंत आपको नोटिफिकेशन मिले और आप वीडियो को देख सकें। धन्यवाद।